जय हिंद दोस्तों, मैं विष्णु शंकर सिंह आप सभी छात्रों का bright publication में स्वागत करता हूँ। कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करता हूँ कि अच्छे होंगे। आशा है कि आप लोग चैनल को सब्सक्राइब कर दिए होंगे और बेल आइकन को प्रेस कर दिए होंगे। जो छात्र चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं, प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दे, बेल आइकन को प्रेस कर दे और वीडियो को लाइक करते रहे ताकि हम लोगों को भी सपोर्ट मिले, ठीक ना। वीडियो को लाइक करने से हम लोगों को भी पता चलेगा कि आप लोगों को कितना पसंद आ रहा है और कितना क्या कुछ हो रहा है। तो दोस्तों, जैसा कि पिछले क्लास में हम लोगों ने, एक मिनट रुक जाइए आप लोग, हाँ तो पिछले क्लास में हम लोग अध्याय चार तक समाप्त कर लिए थे। पिछले क्लास में हम लोग अध्याय चार तक समाप्त कर लिए थे। अब अध्याय पाँच को पढ़ेंगे। अध्याय पाँच को हम लोग पढ़ेंगे। आइए देखिए अध्याय पाँच किधर है, किधर है, हाँ यहाँ पर है। अध्याय चार को समाप्त कर लिए थे, अध्याय पाँच शुरू करने वाले थे। अध्याय पाँच आपका है आधारभूत ज्यामितीय जानकारी। आधारभूत ज्यामितीय जानकारी। तो देखिए अध्याय पाँच का पहला क्वेश्चन आपका दिया गया है कि नीचे दिए गए रेखाखंड का नाम बताएँ। रेखाखंड जो ये दिया गया है ए बी, इसका नाम बताना है। तो ये कौन सी रेखाखंड है, ये कौन सी रेखाखंड है, ये जो हमारी यहाँ पर रेखाखंड है, रेखाखंड, ये कौन सी रेखाखंड है? तो ये ए और बी, इसका नाम क्या है? ए बी। रेखाखंड, रेखाखंड ए बी है। कौन है? रेखाखंड ए बी। वैसे ही इसका नाम बताना है। इस, इस, इसमें कितने रेखाखंड है? दो रेखाखंड है। कितने रेखाखंड है? दो। एक, एक है पी क्यू और एक, एक है पी क्यू और एक पी आर है। कितने रेखाखंड है? दो रेखाखंड। और कौन कौन रेखाखंड है? पी क्यू और पी आर। क्वेश्चन नंबर दो देखिए, क्वेश्चन नंबर दो दिया गया है कि किरण के स्रोत का उदाहरण बताइए तथा उनसे निकलने वाली किरणों को रेख, किरणों को रेखा बनाइए व तीर का निशान दीजिए। तो देखिए यहाँ पर एक टॉर्च बनाया गया है। टॉर्च से किरण निकल रही है, किरण जो लाइट है सूर्य की है या टॉर्च की लाइट है, किरण निकल रही है, ठीक है ना। देखिए यहाँ पर टॉर्च से निकलती प्रकाश की किरण है और सूर्य से निकलती प्रकाश की किरण है। ऐसा ही उदाहरण दे दीजिए आप लोग, जो कुछ भी दे, टॉर्च दे दीजिए, आजकल मोबाइल का फ्लैश जो चल रहा है, ठीक ना, वो भी हो जाएगा। तो देखिए ये किरण है और ये देखिए किरण जो है रेखा, एक रेखा जैसी है ना, रेखा जैसी निकल रही है, ठीक ना, और तीर का निशान देना है, तीर का निशान दे देना है। यही आपका क्वेश्चन नंबर दो था। क्वेश्चन नंबर तीन आपका देखिए, क्वेश्चन नंबर तीन दिया गया है। क्वेश्चन नंबर देखिए एक लालटेन का भी, क्वेश्चन नंबर दो का एक लालटेन का भी फिगर बनाया गया है। लालटेन से देखिए कैसे निकल रहा है किरण, ठीक ना। और क्वेश्चन नंबर तीन दिया है कि निम्नलिखित को अक्षर में दर्शाइए, निम्नलिखित को अक्षर में दर्शाइए, ठीक ना। रेखाखंड ए बी, रेखाखंड ए बी, तो रेखाखंड ए बी बना है। रेखाखंड देखिए, रेखाखंड क्या होता है कि जैसे ये रेखाखंड हो गया तो ये ना ना तो इधर बढ़ेगा अब ना इधर बढ़ेगा, ठीक है ना। तो ये रेखाखंड ए बी हो गया, देखिए तो ये रेखाखंड ए बी हो गया। अब किरण, किरण जो है एक साइड से बढ़ती है, सूर्य का प्रकाश जो निकलता है देखिए कभी भी वो किरण है तो आगे आता है, ना कि फिर सूर्य से पीछे तो नहीं ना जाता है आगे के तरफ, तो वो एक साइड चलती है, एक साइड चलती है। तो ये आपका हो गया किरण। और रेखा जो होता है, रेखा, रेखा दोनों तरफ, रेखा दोनों तरफ बढ़ता है, रेखा को दोनों तरफ कितना भी बढ़ा सकते हैं। तो देखिए किरण को जब लिखेंगे तो पहले रेखा खंड को लिखेंगे तो ए बी लिखकर इस पर ऊपर, इससे पता चलेगा कि हाँ ए बी एक रेखा खंड है। अगर यही ए बी एक किरण रहेगा तो इसको ऐसे लिखेंगे, और यही ए बी एक रेखा रहेगा तो इसको ऐसे लिखेंगे, ठीक ना। तो रेखाखंड ये आपका हो गया रेखाखंड ए बी, और ए बी का बना दिए फिगर, फिर किरण बना दिए, फिर रेखा बना दिए। अब क्वेश्चन नंबर चार देखिए, बिंदु पी और क्यू की स्थिति बताइए कि ये किस भाग में है। पी और क्यू की स्थिति बताना है। तो देखिए जब भी कोई आकृति बना हो, कोई आकृति बना हो, चाहे वो कैसा भी हो, उसके अंदर के पूरे एरिया को अंतः भाग कहते हैं। क्या? अंतः भाग। और बाहर के एरिया को बहिर्भाग कहते हैं। बाहर के एरिया को बहिर्भाग कहते हैं, ठीक ना। बाहर के एरिया को बहिर्भाग और अंदर के एरिया को अंतःभाग। देखिए बिंदु P जो है कहाँ है, बिंदु P जो है इस वक्र के, इस जो ये आकृति बना है इस वक्र के अंदर है, अंदर है। तो इसको अंदर को अंतःभाग या अभयंतर, अभयंतर भी बोल सकते हैं, और बाहर को बहिर्भाग, ठीक ना। और बिंदु P कहाँ है, तो वक्र के अभ्यंतर है, और बिंदु Q वक्र के बहिर्भाग में है। जो Q है वक्र के बहिर्भाग में है।
अब देखिए यहीं तक आपका पाँच दशमलव एक था और अब देखिए पाँच दशमलव दो, पाँच दशमलव दो क्या है कि क्वेश्चन नंबर एक दिया गया है कि नीचे दिए गए तालिका को पूरा कीजिए, ठीक ना। एक ये तालिका दिया गया है, इसको पूरा करना है। तालिका में देखिए क्या है हमारे पास, ये एक दो रे, दो रेखा खंड मिलकर देखिए क्या बना है। दो ऐसे करके दो रेखा खंड है, एक रे एक ए बी रेखा खंड है और एक बी सी रेखा खंड है, ठीक ना। इसमें जो ये बी है ये शीर्ष कहलाता है। जहाँ दो रेखा मिलती है, जहाँ दो रेखा खंड मिलते हैं उसको शीर्ष कहते हैं, उसको शीर्ष कहते हैं, ठीक ना। और दो रेखा खंड जब मिलते हैं तो उनके जो बीच में ये दूरी होती है, उनके बीच की जो कोण होता है, दूरी होती है, इसे कोण कहते हैं, ठीक ना। इसे कोण कहते हैं, इसे कोण कहते हैं। और कोण का नाम देखिए, जो इस कोण का नाम है इसको कैसे लिखेंगे, तो जो कोण किस बिंदु पर है, बी पर। तो देखिए कोण लिखेंगे जब भी, जब भी लिखेंगे तो एक ऐसा सिंबल बना देंगे कोण, और इसको क्या लिखेंगे, ए बी सी। बी जिस बिंदु पर कोण बनेगा उसको बीच में रखेंगे, ए बी सी। यदि यही, यही जो है यहाँ पर ऐसे होता पी क्यू आर, तो इसको क्या लिखते हैं हम लोग, पी क्यू आर लिखते हैं। अगर यही हमारा यही कोण अगर मान लीजिए कि बी ए सी रहता तो इसको क्या लिखेंगे, यहाँ पर सी ए बी। जब भी जिस पर कोण बनेगा उसको बीच में लिखेंगे, जिस पर कोण बनेगा उसको बीच में। यहाँ पर देखिए दो रेखा खंड मिलकर बना है क्या, पी और क्यू, क्यू आर दो रेखा खंड मिलकर बना है। तो शीर्ष इसका क्या है, शीर्ष क्यू है तो क्यू लिख देंगे। कोण बनाने वाली भुजाएं, कौन कौन भुजा मिलकर कोण बना रही है, तो एगो भुजा है क्यू पी, एगो भुजा है क्यू पी, एगो भुजा है क्यू आर। कौन भुजा है, क्यू आर, दोनों मिलकर बना रही है तो इसको इसमें लिख देंगे। और कोण का नाम बताना है तो कोण जो बीच में है उसको लिखेंगे कोण, जैसे ये हो गया कोण और ये पी, बीच में क्यू लिखेंगे, पी क्यू आर। अब देखिए सी नंबर, सी नंबर आपका एक ऐसे करके फिगर बना हुआ है, एल एम और एन, एल एम और एन। तो शीर्ष आपका एम है, देखिए शीर्ष यहाँ पर क्या है, एम हो गया शीर्ष। उसके बाद कोण बनाने वाली भुजा कौन कौन सी है, तो एगो एल एम है, एगो एम एन है, एगो एम एन है, ठीक। अब देखिए कोण कौन है, तो कोण एल एम है एन, एम पर कोण बन रहा है तो एम को बीच में कर दिए, एल एम एन ऐसे भी लिख सकते हैं, या कोण एन एम एल ऐसे भी लिख सकते हैं। एम बीच में रहना चाहिए, बाकी कोई भी कहीं रहो।
तो ये हमारा हो गया क्वेश्चन नंबर एक। क्वेश्चन नंबर दो देखिए कि नीचे की आकृति में बनने वाले कोणों की संख्या बताएँ। जो ये आकृति बन रही है, जो ये आकृति बन रही है, इनमें कोणों की संख्या बताना है। तो देखिए आकृति बनी है, आकृति एक आकृति ऐसे बनी है ऐसे, तो इसमें कोण कितने हैं? तो एक ही कोण दिख रहा है, तो क्या लिखेंगे? एक। कोण कितने हो जाएँगे? जो एक नंबर आकृति है उसमें एक कोण बन रहा है, कॉमा दे देंगे। दो नंबर आकृति देखिए, दो नंबर आकृति ऐसे है, इसमें देखिए कई कोण बन रहा है, एक गो, दो गो और तीन गो। तीन गो कोण बन रहा है तो तीन लिख देंगे। उसके बाद तीन नंबर आकृति देखिए, सी नंबर, सी नंबर आकृति ऐसे बना है, देखिए इसमें कई गो कोण बन रहा है, तो एक गो, दो गो, तीन गो और चार गो, तो चार लिख देंगे। इसके अगला वाला आकृति देखिए तो सब चीज ऐसे ही है, लेकिन यहाँ से एगो इधर लाइन आ गया है, इसमें देखिए आया है ना। तो देखिए चार गो तो कोण पहले से बन रहा था, अब देखिए नया नया कई गो बन गया, तो एगो यहाँ बन गया पाँच, एगो और ये बन गया छः, और एगो यहाँ से यहाँ तक बना सात, और यहाँ से यहाँ तक एगो बना आठ, ठीक है ना। ये एगो अलग हो गया, एगो ये अलग हो गया, तो कई गो कोण इसमें हो गया आठ गो। अगला फिगर आपका है, अगला फिगर देखिए, अगला फिगर बना है ऐसे करके एक विकर्ण खींचा गया है, विकर्ण खींचा गया है। देखिए तो एक कोण, दो कोण, तीन कोण, चार गो, चार गो कोण बन गया। अब देखिए अब यहाँ से यहाँ तक एगो हो गया पाँच, एगो यहाँ से यहाँ तक छः, फिर एगो यहाँ से यहाँ सात, एगो यहाँ से यहाँ है आठ गो। कै गो इसमें बना? आठ गो। तो कै गो कोण बना? एक, तीन, चार, आठ और आठ गो, ठीक। अब क्वेश्चन नंबर तीन देखिए, चित्र देखकर प्रश्नों के उत्तर दीजिए। बिंदु P कहाँ है? तो देखिए एक चित्र बना हुआ है, इसको थोड़ा जूम करते हैं हम। एक चित्र बना हुआ है, इसमें बताना है कि बिंदु P कहाँ है। तो बिंदु कहाँ, P कहाँ स्थित है? तो ए बी जो, ए बी जो रेखा है, ए बी जो रेखा है इस पर P स्थित है। तो बिंदु लिखेंगे कि बिंदु P जो है ए बी पर स्थित है, ठीक है ना, ए बी पर स्थित है। अब देखिए बिंदु Q कहाँ स्थित है? तो Q कहाँ स्थित है? Q यहाँ वक्र के बाहर, ठीक है ना, कोण एबीसी के बहिर्भाग में। कोण देखिए, कोण यहाँ पर बन रहा है ए बी सी बन रहा है ना, कोण बी पर कोण बन रहा है तो बी को बीच में रखेंगे ए बी सी के बहिर्भाग में, बहिर्भाग में। उसके बाद बिंदु आर कहाँ स्थित है? तो कोण ए बी सी के अंतः भाग में। देखिए यहाँ अंदर है तो अभ्यंतर में या अंतः भाग में कहाँ स्थित है? अभ्यंतर में या अंतः भाग में।
अब देखिए एक्सरसाइज पाँच दशमलव तीन देखिए, पाँच दशमलव तीन दिया गया है कि दिए गए चित्र में कौन त्रिभुज है और क्यों। दिए गए चित्र में, दिए गए चित्र में कौन त्रिभुज है और क्यों त्रिभुज है, ठीक है ना, बताना है कि कौन त्रिभुज है और क्यों त्रिभुज है। तो देखिए दो आकृति बनी हुई है, दो आकृति बनी हुई है, दो आकृति एक ऐसे करके बनी हुई है और एक आकृति ऐसे करके बनी हुई है। तो देखिए इन आकृतियों में मान लीजिए कि ये ए है और ये बी है, तो आकृति ए जो है ये त्रिभुज है, आकृति ए जो है त्रिभुज है। कैसे त्रिभुज है? तो तीन भुजाओं से बंद आकृति को, तीन भुजाओं से घिरे हुए आकृति को त्रिभुज कहते हैं। लेकिन ये घिरा हुआ नहीं है और ये घिरा हुआ है, इसलिए ये त्रिभुज है। ये घिरा हुआ नहीं है, ये ओपन है, तो ये त्रिभुज नहीं है, ठीक है ना। क्वेश्चन नंबर दो देखिए कि त्रिभुज में कितने शीर्ष, कितनी भुजाएं एवं कितने कोण होते हैं। तो एक त्रिभुज बना लीजिए, एक त्रिभुज बना लीजिए ए बी और सी। तो इसमें कई गो भुजा दिख रहा है? तो देखिए भुजा कई गो दिख रहा है, एगो ए बी दिख रहा है, उसके बाद बी सी दिख रहा है, उसके बाद ए सी दिख रहा है, यानी तीन गो भुजा है, तीन गो भुजा। अब शीर्ष देखिए, एगो है शीर्ष हो गया, एगो ये शीर्ष हो गया, एगो ये शीर्ष हो गया, यानी शीर्ष कौन कौन है? ए बी और सी। अब कोण का कई गो दिख रहा है? तो कोण ए है, कोण बी है और कोण सी है। कौन कौन? कोण ए बी सी, उसके बाद कोण बी सी ए, उसके बाद कोण सी ए बी। देखिए तीनों बीच में कर दीजिए एक एक बार, मतलब तीन गो कोण बन रहा है, तीन गो शीर्ष और तीन गो भुजा, ठीक है ना। त्रिभुज में कई गो शीर्ष, कई गो भुजा, कई गो कोण, तो तीन गो शीर्ष, तीन गो भुजा और तीन गो कोण होता है। अब आइए क्वेश्चन नंबर तीन देखिए। क्वेश्चन नंबर तीन, एक त्रिभुज बना हुआ है, एक त्रिभुज बना हुआ है ऐसे करके एक त्रिभुज बना हुआ है जिसका नाम है आर एस और टी। आर एस टी त्रिभुज बना हुआ है और क्वेश्चन आपका दिया है कि शीर्ष त्रिभुज में बताना है कि शीर्ष कोण एवं भुजा का नाम। तो शीर्ष कौन कौन है? आर शीर्ष है, एस शीर्ष है और टी शीर्ष है। शीर्ष कौन कौन है? आर एस और टी। अब देखिए, अब भुजा बता, कोण बताना है, तो कोण कौन कौन सी है? तो बी एस, आर एस और टी। तो इसको कैसे लिखेंगे? तो लिखेंगे पहले एस आर टी, उसके बाद लिखेंगे आर एस टी, उसके बाद लिखेंगे आर टी एस। तीन गो कोण हो गया। अब भुजा बताना है, तो भुजा कौन कौन है? आर एस, एस टी और T S. R S, S T और आर एस, एस टी और आर टी, तीन गो भुजा हो गया। तीन गो भुजा, तीन गो कोण, तीन गो शीर्ष।
नाम उसका लिख दीजिएगा। अब देखिए क्वेश्चन नंबर चार दिया है कि आकृति में त्रिभुज सी ए बी के अंतःभाग, बहिर्भाग और त्रिभुज स्थित बिंदुओं को समझाए, ठीक है ना। तो देखिए यहाँ पर आकृति बना हुआ है, इसमें अंतःभाग इसमें बताना है कि कौन कौन अंतःभाग में है, कौन कौन बहिर्भाग में है। तो देखिए बिंदु P और Q, बिंदु P और Q जो है अंतःभाग में है। कहाँ है? अंतःभाग में है। बिंदु P और Q जो है अंतःभाग में। बिंदु S देखिए यहाँ है, तो बिंदु S जो है आकृति से बाहर है और बिंदु R इधर लाइन पर है, बिंदु R line पर है। तो लिखेंगे कि बिंदु R जो है BC पर है। बिंदु R कहाँ है? बिंदु R त्रिभुज के जो भुजा है BC उस पर है, ठीक है ना। PQ कहाँ है? अंतःभाग में, S बाह्य भाग में और BC त्रिभुज पर है या त्रिभुज की भुजा BC पर, ठीक है ना। बिंदु R जो है त्रिभुज पर है या त्रिभुज की भुजा BC पर। पांच नंबर देखिए, पांच का पहला क्वेश्चन कि त्रिभुज के शीर्ष से भुजा पर डाला गया लंब होता है। देखिए तो ये त्रिभुज है, ये त्रिभुज है और ये शीर्ष है, मान लीजिए कि ये शीर्ष है और शीर्ष से डाला गया लंब, शीर्ष से डाला गया लंब, भुजा पर डाला गया लंब क्या होता है? शीर्ष लंब। क्या होता है? शीर्ष लंब। याद रखिएगा कि त्रिभुज से, त्रिभुज के शीर्ष से भुजा पर डाला गया लंब शीर्ष लंब होता है। त्रिभुज के शीर्ष से भुजा के मध्य में डाला गया लंब। अब देखिए, अब मान लीजिए कि ये ये कोई त्रिभुज हो गया, ये कोई त्रिभुज हो गया, तो त्रिभुज के शीर्ष से भुजा के मध्य पर यानी बीचों बीच, बीचों बीच डाला गया लंब, बीचों बीच जो है डाला गया लंब क्या होता है? बीचों बीच डाला गया मध्य बिंदु पर बीचों बीच डाला गया लंब क्या होता है? माध्यिका। बीचों बीच डाला गया क्या होता है? माध्यिका। बीचों बीच डाला गया लंब माध्यिका। त्रिभुज के किसी शीर्ष से त्रिभुज के भुजा पर बीचों बीच डाला गया लंब माध्यिका होता है। अब देखिए क्वेश्चन नंबर तीन देखिए कि त्रिभुज में माध्यिकाएं जिस बिंदु पर काटती है उसे क्या कहते हैं? त्रिभुज में माध्यिकाएं, तो त्रिभुज में माध्यिकाएं जिस बिंदु, माध्यिका यानी बीचों बीच, जिस बिंदु पर काटती है, देखिए यहाँ पर काट रही है, जिस बिंदु पर काटती है उसे क्या कहते हैं? तो माध्यिका बिंदु जिस बिंदु पर काटती है उसे केंद्रक कहते हैं, उसे केंद्रक, केंद्रक या मध्य बिंदु, या मध्य बिंदु, केंद्रक या मध्य बिंदु कहते हैं। अब देखिए प्रश्नावली तीन दशमलव चार देखिए कि भुजा कोण एवं शीर्ष के नाम बताएं। यहाँ पर एक चतुर्भुज बना हुआ है और इसका नाम है ए बी सी और डी, ए बी सी और डी। तो इसका भुजा कोण एवं शीर्ष का नाम बताना है। तो देखिए भुजा कौन कौन है? ए बी, B C C D और डी ए। डी ए कहिए या इसको ए डी कहिए, ठीक है ना, डी ए या ए डी। उसके बाद कोण बताना है, तो कोण कौन कौन सी है, तो कोण स्टार्ट करेंगे D A B, D A B, उसके बाद क्या हो जाएगा A B C, A B C, उसके बाद क्या हो जाएगा B C D, B C D, उसके बाद C D A, C D A, चार गो कोण हो गया, ठीक ना। अब देखिए, अब शीर्ष का नाम, तो शीर्ष कौन कौन है, शीर्ष ए है, शीर्ष बी है, शीर्ष सी है और शीर्ष डी है। देखिए एगो यहाँ पर दो भुजाएं जहां पर मिलेगी, दो भुजाएं जहां पर मिलेगी तो शीर्ष बनेगा। तो देखिए एगो भुजा है, एगो भुजा है मिल के यहाँ शीर्ष बना रही है, फिर एगो है, एगो है मिल के यहाँ बना रही है, फिर है और एगो है मिल के यहाँ बना रही है, तो चार गो शीर्ष हो गया। देखिए तो सब शीर्ष का नाम, सब भुजा का नाम, सब कोण का नाम यही होगा, नोट कर लीजिए। अब देखिए क्वेश्चन नंबर दो दिया गया है कि दिए गए चित्र के, दिए गए चतुर्भुज के चित्र में बिंदु एम कहाँ स्थित, बिंदु एम को चतुर्भुज के बहिर्भाग में और बिंदु एन को अंतःभाग में तथा बिंदु पी को चतुर्भुज के सीमा पर दर्शाइए। तो देखिए बिंदु एम को बहिर्भाग में कह रहा है, तो ये एक त्रिभुज है ए बी, चतुर्भुज है ए बी सी और डी। तो इसको देखिए बिंदु एम को बहिर्भाग में, तो ये वाला भाग जो है अंतः भाग है, अंदर वाला, बाहर वाला बहिर्भाग, तो कहीं इधर दर्शा दीजिए एम को, ये हमारा एम है। उसके बाद कह रहा है कि एन को अंतः भाग में, तो यहाँ पर दर्शा दीजिए एन। उसके बाद कह रहा है कि पी को चतुर्भुज पर, तो यहाँ इस लाइन पर दर्शा दीजिए पी, ठीक ना। तो एम हो गया बहिर्भाग में, एन अंतः भाग में और पी हो गया चतुर्भुज पर। अब देखिए क्वेश्चन नंबर तीन कि आसन्न भुजाओं एवं सम्मुख भुजाओं को दर्शाइए। तो देखिए आसन्न भुजाएं और सम्मुख भुजाएं को आप लोग समझ लीजिए कि कोई भी फिगर, देखिए एक चतुर्भुज है, ये एक चतुर्भुज है, तो आमने सामने की भुजाएं जो है सम्मुख भुजा है। आमने सामने की भुजाएं क्या है, सम्मुख भुजा। यानी देखिए ये ए बी है, ये ए बी है, ए बी और सी। देखिए ए बी, ये एक आपका चतुर्भुज है, यहाँ ए बी सी और डी। देखिए तो ए बी के सामने कौन है, सी डी, तो ए बी के सम्मुख भुजा कौन हो गया, सी डी।
एडी के सामने कौन है? बीसी तो एडी का सम्मुख भुजा बीसी हो गया, यानी आमने सामने की भुजाएँ जो है सम्मुख होती है। आमने सामने की भुजाएँ को सम्मुख भुजा कहते हैं। इस, इसके सम्मुख कौन हो गया? तो इसके सामने वाला, और इसके सम्मुख इसके सामने वाला। अब बच्चा सम्मुख समझ गए हम लोग। अब देखिए आसन भुजा किसको कहते हैं? तो आसन भुजा जो दो भुजा मिलकर शीर्ष बनाती है उन्हीं दो भुजाओं को आसन भुजा कहते हैं। तो मान लीजिए कि शीर्ष ए है, शीर्ष ए, तो इसको कौन कौन भुजा मिलकर बनाई है? तो ए बी, ए बी और कहिएगा ए डी। तो ए बी और ए डी आपस में आसन भुजाएँ हैं। ए बी और ए डी आपस में आसन भुजाएँ हैं। और यहाँ पर देखिए बी सी, बी, ये शीर्ष कौन कौन बना रही है? बी सी और डी सी। तो बी सी और डी सी आसन भुजाएँ हैं। अब देखिए ये शीर्ष कौन कौन मिलकर बना रही है? तो ए बी और बी सी। तो ए बी और बी सी आसन भुजाएँ हैं, ठीक ना। मतलब दो पास वाले भुजा जो है आसन भुजाएँ हैं, ठीक ना। जैसे ये ये आसन हो गया, ये और ये आसन, ये और ये आसन, ये और ये आसन, और ये और ये आसन भुजाएँ हैं। अब देखिए क्वेश्चन आपका क्या कह रहा है कि दिए गए चतुर्भुज पी क्यू आर एस में आसन भुजाएँ के युग्म, आसन भुजाएँ के युग्म, अच्छा आसन भुजाएँ एवं सम्मुख भुजाओं को दर्शाएँ। तो देखिए ये एक चतुर्भुज दिया गया है आर एस, देखिए यहाँ से पी क्यू आर और एस, इनमें पहले आसन भुजा को हम लोग दर्शाएँगे। तो आसन भुजा कौन कौन है? आर एस, आर एस आसन भुजा युग्म। तो देखिए आर एस एवं आर एस एवं एस पी, आर एस एवं एस पी एगो आसन भुजा हो गया। उसके बाद कौन कौन हो गया? तो एस पी एवं एस आर हो गया। कौन? एस पी आर एस, एगो तो आर एस एस पी हो गया, सॉरी सॉरी, देखिए एगो आर एस एस पी हो गया, आर एस एस पी। अब देखिए एगो कौन हो गया? पी क्यू एवं क्यू आर, पी क्यू एवं क्यू आर। देखिए तो एगो आसन भुजा ये हो गया, एगो आसन भुजा ये हो गया, यही आपका आंसर हो गया। सम्मुख भुजा देखिए, सम्मुख भुजा कौन कौन होगा? तो सम्मुख भुजा यहाँ आर एस, आर एस एवं आर एस एवं पी क्यू सम्मुख भुजा है। उसके बाद देखिए, उसके बाद हो जाएगा आ क्यू आर, क्यू आर एवं पी एस, पी एस सम्मुख भुजा है, क्यू आर एवं पी एस, ठीक ना। अब देखिए क्वेश्चन नंबर चार, क्वेश्चन नंबर चार दिया गया है कि स्वयं से एक चतुर्भुज बनाइए और उस चतुर्भुज पर विकर्ण खींचिए, उस चतुर्भुज पर विकर्ण खींचिए। तो देखिए एगो चतुर्भुज बना लीजिए आप लोग, एगो चतुर्भुज बना लीजिए, चतुर्भुज बना लीजिए ए बी सी और डी, सी और डी, और इस पर विकर्ण खींचिए। विकर्ण मतलब क्या, दोनों जो शीर्ष है शीर्ष को आपस में मिला दीजिए, शीर्ष को मिला दीजिए, ये विकर्ण हो गया, ठीक है ना। अब लिखिएगा तो लिख दीजिए कि चतुर्भुज ए बी सी डी हमने खींचा, जिसमें सम्मुख भुजाएँ कौन कौन है, सम्मुख भुजाएँ ए बी और डी सी, ए डी और बी सी हैं, तथा आसन्न भुजाएँ ए बी और बी सी एवं ए बी एवं बी सी और सी डी एवं ए डी है। उसके बाद विकर्ण इसका जिसका जिसका विकर्ण ए सी और बी डी है, जिसका विषण विकर्ण ए डी और ए सी और बी डी है। बस यही चीज आपको बता देना है। इस प्रकार आप अध्याय जो पाँच है, अध्याय पाँच समाप्त होता है। अध्याय पाँच आपका समाप्त होता है। मिलते हैं अगले वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।